JAI SHRI KRISHNA. कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से, महादेव जी से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। आप ढेर सारी सफलता प्राप्त करें। आप जो भी पाना चाहते हैं वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि उनकी नज़रों में आपकी कैसी छवि है, आपकी क्या इमेज है, आपको किस तरह का इंसान समझते हैं, क्या सोचते हैं अपने दोस्तों से, अपनी फैमिली से आपके बारे में, किस तरह
बात करते हैं। उनकी नज़रों में आप एक्चुअल में कैसे हैं ये बात नहीं है, उनकी नज़रों में आपकी क्या छवि है। हर एक इंसान को देखने का, हर एक इंसान का अपना अपना नज़रिया होता है, ठीक है। तो आपको देखने का क्या नज़रिया है, किस नज़रिए से वो आपको देखते हैं, किस तरह का इंसान आपको समझते हैं। हुँ? कभी-कभी ज़रूरी नहीं होता कि हम जैसे दिखते हैं सामने वाला इंसान भी हमें वैसा ही सोचे, या फिर एक्चुअल में हम जैसे हैं वो हमें वैसा ही समझे। समझ गए ना आप हम क्या बताना चाहते हैं? ठीक है, तो आपको लंबी सी गहरी सांस लेनी है, मन ही मन में उनका नाम सोचना है और एक पाइल, एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आपको अपनी रीडिंग देखनी है। लेकिन उसके पहले चलिए हमारे साथ दो मिनट का meditation कर लीजिए, जिसके, अ, जिससे आपके आसपास कोई भी नेगेटिविटी हो, कोई नेगेटिव ऊर्जा हो तो वो क्लियर हो जाए और इससे आपका मन भी बहुत शांत होगा। चलिए आंखें बंद करिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। मैं ब्रह्मांड की सभी दिव्य चेतनाओं का, समस्त दिव्य ऊर्जाओं का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ, आभार व्यक्त करता हूँ। मैं मेरे एंजल्स का, मेरे स्पिरिट गाइडर्स का, मेरे इष्ट देव का, मेरे गुरुजनों का, मेरे पूर्वजों का, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि आप सबका आशीर्वाद हमेशा मेरे साथ रहता है। आपके आशीर्वाद से मेरे जीवन में सब कुछ बहुत अच्छा होता जा रहा है। मैं हमेशा महसूस करती हूँ, महसूस करता हूँ कि आप किसी न किसी रूप में आकर मेरी मदद करते हैं, मुझे सही रास्ता दिखाते हैं, मेरा मार्गदर्शन करते हैं, मुझे हर बुराई से बचाते हैं और मेरे सपने पूरे करने में आप मेरी मदद करते हैं। और ये आपके आशीर्वाद से ही हो रहा है कि मुझे चारों तरफ से सफलता ही सफलता प्राप्त हो रही है। लोग मुझसे बहुत प्रभावित होते हैं, लोग मुझसे बात करके बहुत अच्छा महसूस करते हैं और इसी वजह से मेरा आत्मविश्वास बढ़ता जा रहा है। मेरा मन बहुत शांत रहता है, बहुत सकारात्मक रहता है और मैं बहुत ही तीव्र गति के साथ अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रही हूँ, बढ़ रहा हूँ। मैं आपका हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ, आभार व्यक्त करता हूँ। So thank you so much universe, thank you so much, I love you, I love you so much. जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? आई होप कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में।
हम आपको बताने वाले हैं कि उनकी नज़रों में आपकी कैसी छवि है, वो आपको कैसा इंसान समझते हैं, आपके बारे में क्या सोचते हैं, अपने दोस्तों से आपके बारे में किस तरह की बात करते हैं। ये जो भी हैं जिन्हें सोचकर, जिनका नाम लेकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं। तो चलिए शुरुआत हम करते हैं सबसे पहले साइन और एलिमेंट से, ठीक है। इधर हमें जो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन नज़र आ रहा है वो है Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Mithun, तुला, कुंभ राशि बहुत स्ट्रांग है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि बहुत स्ट्रांग है। वृषभ, कन्या, मकर राशि भी बहुत स्ट्रांग है। और एरीस, लियो, सैजिटेरियस भी बहुत स्ट्रांग है। मेष, सिंह, धनु राशि। सारे साइन और एलिमेंट्स यहाँ पर ठीक हैं, बराबर हैं। आप जिनके लिए रीडिंग देख रहे हैं, इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी महीने की 20 तारीख, 9 तारीख, 6 तारीख, 4 तारीख, 21 तारीख, 16 तारीख, 28 तारीख हो सकती है। इनका बर्थ मंथ मई, सितंबर, फरवरी, दिसंबर, जून हो सकता है। इनके नेम का इनिशियल और आपके नेम का इनिशियल बताते हैं। B A N G O R D Y S N U P J H F L K, ठीक है, ये है इनिशियल। इनकी नज़रों में आपके जो छवि है, ये जो भी हैं, अपने आप को ये थोड़ा सा ज़्यादा समझदार समझते हैं और आपको थोड़ा सा बुद्धू समझते हैं। ये सोचते हैं, इनको ऐसा लगता है कि आपको बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान है।
आपको कोई भी मूर्ख बना सकता है। अब ये आपकी मासूमियत है, आपकी मूर्खता है, ये आप जानें। आप किसी की भी बातों में आ जाते हैं, आपको परख नहीं है इंसानों की। आप लोगों की इंटेंशन को नहीं पढ़ पाते हैं, लोगों को समझ नहीं पाते हैं कि कौन किस नज़रिए से बात कर रहा है। अगर कोई बड़ी-बड़ी बातें कर रहा है, कोई इल्यूज़न क्रिएट कर रहा है इधर-उधर की बात करके, तो आप उसकी बातों में आ जाते हैं। इनको लगता है कि आप अनुभवी नहीं हैं, आपके पास लाइफ का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, और है भी तो पता नहीं कैसा एक्सपीरियंस है कि उसके बाद भी लोग आपको बेवकूफ़ बनाते रहते हैं और अपना उल्लू सीधा करते रहते हैं। इनको लगता है कि कब अकल आएगी इन्हें। एक बात और बताएं, ये जो भी हम बता रहे हैं ना, ये शत प्रतिशत सही है और आप बिल्कुल नेगेटिव वे में मत लेना, क्योंकि आप जिनके लिए देख रहे हैं ना, ये आपसे बहुत प्यार करते हैं और आपकी मूर्खता की वजह से, आपकी नादानी नासमझी की वजह से ही आप दोनों के बीच लड़ाई होती है। एक बात हम और बताएं, हमें ऐसा लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने बॉस के लिए देख रहे हैं कि ये मतलब मुझे समझते क्या हैं, इनकी नज़रों में मेरी छवि क्या है। आप जिनके लिए भी देख रहे हैं आपसे बड़े हैं, एज में भी बड़े हो सकते हैं, पावर पोजीशन में भी आपसे बड़े हो सकते हैं, हर तरह से ये आपसे बड़े हैं। और एक हम बात और बताएं, आपकी एनर्जी देखते हुए, अभी खैर ये तो इनका नज़रिया है, अब आप हमें बताएंगे कि क्या ये सही सोचते हैं, लेकिन हम जहाँ तक इनकी एनर्जी देख रहे हैं तो ये बहुत मैच्योर, बहुत समझदार, बहुत अंडरस्टैंडिंग, बहुत इंडिपेंडेंट, बहुत ही प्रेमपूर्ण व्यक्ति हैं। बस जितना प्यार इनके अंदर है उतना ये दिखाते नहीं हैं, शो ऑफ करते नहीं हैं और बहुत ही पॉजिटिव इंसान है ये, बहुत ही पॉजिटिव। आप में से बहुत सारे लोग सोशल मीडिया के थ्रू मिले हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके दरमियान काफ़ी डिस्टेंस है, डिस्टेंस रिलेशनशिप है और एज डिफरेंस तो है ही। कुछ लोग ऐसे हैं जो शायद अपनी ज़िंदगी में अभी हाल फ़िलहाल किसी न्यू पर्सन से मिले हैं, ठीक है। वो ज़्यादा बातचीत नहीं करते हैं। ये जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं कि वो क्या सोचते हैं मेरे बारे में, तो ये थोड़ा कम बोलते होंगे, कम बातचीत करना पसंद करते हैं। ये बेकार की बातों में, बेकार की चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है ये, और बहुत ही न्यायप्रिय व्यक्ति हैं ये। हाँ, इनका नज़रिया आपके लिए यही है कि आपको थोड़ा-सा अपने अंदर अंडरस्टैंडिंग लाने की ज़रूरत है, समझदारी लाने की ज़रूरत है। दूसरा, आपको एक नंबर का लड़ाकू इंसान समझते हैं ये, कि सोचती समझती है नहीं, सोचता समझता है नहीं, बस लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। हमेशा जैसे कि गुस्सा इसके दिमाग में नहीं, इसकी नाक में रखा रहता है। जैसे कि आ, बस मुंह खोलो तो कड़वा जहर उगलती है। जब भी मुंह खोलती है या फिर जब भी बात करता है तो हमेशा जहर उगलता है, बात बात पे गुस्सा आता है इसे। इनको ऐसा लगता है कि आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा अनस्टेबल है। ये अपने दोस्तों से या फिर अपनी फैमिली में जब भी कभी आपकी बात करते हैं तो ये कहते हैं कि वो नेचर वाइज तो बहुत अच्छा है, इनोसेंट है, बट उसे ज़िंदगी का अभी तजुर्बा नहीं है, और तजुर्बा नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, उसे सही गलत का अनुभव नहीं है। इस वजह से लोग उसे बहुत बेवकूफ़ बनाते हैं, उसके दिल के साथ लोग खेल जाते हैं। आप बहुत जल्दी हाइपर हो जाते हैं, बहुत जल्दी आपको गुस्सा आ जाता है, बहुत जल्दी एग्रेसिव हो जाते हैं आप, बहुत जल्दी गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाते आप। अगर आप किसी से गुस्सा निकाल नहीं पाते ना, जैसे कि कोई आपसे बड़ा है, अब आप गुस्सा निकाल नहीं पाते, तो आपको मन ही मन में बोलने की आदत है। जैसे एक होता है ना कि लोग मन ही मन में भन बनाते रहते हैं, कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं चुपचाप। आप अंदर ही अंदर बहुत गुस्सा करते, बहुत कुढ़ते रहते, आपकी आंखों से समझ में आ जाता है, आपके चेहरे से समझ में आ जाता है कि कितना गुस्सा भरा हुआ आपके अंदर। दूसरा, इन्हें लगता है कि आपके ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा है, बहुत बर्डन है आपके ऊपर। ये जो बर्डन है ये आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इतनी सारी जिम्मेदारियां हैं। अब आपके परिवार वाले हैं ये जो आपकी स्थिति परिस्थिति नहीं देखते हैं, आपकी सिचुएशन नहीं देखते हैं, बस उन्हें खुद से मतलब होता है, अपनी ख्वाहिशों को पूरा कराने से मतलब होता है।
इनको लगता है कि आपको थोड़ा हीलिंग की ज़रूरत है, आपका मन बहुत अशांत है। अच्छा, ये थोड़ा सा स्पिरिचुअल टाइप के व्यक्ति हैं। हमें ऐसा लगता है कि शायद ये योगा मेडिटेशन वगैरह करते हैं और इनका मन आपको देखते हुए काफ़ी शांत है, काफ़ी शांत स्वभाव है इनका, इनकी एनर्जी भी काफ़ी स्टेबल है। और यहाँ पर आपकी एनर्जी बिल्कुल उखड़ी उखड़ी सी, बिल्कुल टूटी फूटी सी एनर्जी है आपकी, टूटा फूटा सा ऑरा है आपका। आप अपनी ज़िंदगी में परिवर्तन तो बहुत लाना चाहते हैं, चेंजेस तो बहुत लाना चाहते हैं, लेकिन कुछ बोझ सा रखा है आपके ऊपर, कुछ पास्ट की बातें हैं या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आप ऊपर नहीं उठ पा रहे हैं, जिन्हें आप दिल दिमाग से निकाल नहीं पा रहे हैं। हो सकता है कि कोई बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो आपके ऊपर, कि फिर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा इंसान हो आपके परिवार में, ठीक है, जो आपको मेंटली टॉर्चर करता रहता है, तो आप उससे बहुत परेशान रहते हैं। आप हमेशा बहुत तनाव की स्थिति में रहते हैं। आपके बारे में सोचते हैं ये कि आप हमेशा तनाव की स्थिति में रहते हैं। हमेशा अगर कोई आपको समझाने चलता है, कोई बताने चलता है, तो आप उसकी सुनते भी नहीं हैं। अच्छा, आपको बाद में अफसोस होता है, आपको समझ में आता है कि आ, नहीं मेरी गलती थी, मुझे नहीं करना चाहिए। आपको बाद में अफसोस होता है, लेकिन उस वक्त आप अपने गुस्से में अपने बहुत सारे रिश्तों को ख़राब कर लेते हैं। कभी-कभी आपको खुद भी समझ में नहीं आता कि मैं ऐसा क्यों कर जाती हूँ, मैं ऐसा क्यों कर जाता हूँ। अच्छा, अब हम आपको पर्सनली एक बात बताते हैं, ये इनका नज़रिया नहीं है, आपकी एनर्जी देख रहे हैं। अगर आप हमें बताना कमेंट में कि क्या इनका नज़रिया सही है आपके लिए। अगर ये सही सोचते हैं, अगर वाकई आपकी हालत ऐसी है, तो आपका ऑरा वाकई बहुत वीक पड़ गया है, बहुत ही ज़्यादा वीक पड़ गया है आपका ऑरा, बहुत लो वाइब्रेशन में हैं आप। अगर आप कहते हैं हाँ, मुझे खुद नहीं पता कि मैं इतना ओवर क्यों कर रही हूँ, क्यों कर रहा हूँ, मुझे इतना गुस्सा क्यों आ जाता है, मेरे अंदर इतना चिड़चिड़ापन क्यों है, मैं क्यों ओवर रिएक्ट कर देता हूँ, मैं क्यों अपने रिश्तों को नहीं समझ पाता हूँ, क्यों मैं छोटी-छोटी बातों पर इतना गुस्सा करता हूँ, क्यों मैं सब कुछ ख़राब किए ले रहा हूँ। अगर आप वाकई अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं, परिवर्तन करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिख रहा है आपको? देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखिए, वहाँ पर हमारे ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। कोई पैसे नहीं लगते उसे ज्वाइन करने के, आप उसे ज्वाइन करिए। वहाँ मॉर्निंग में आठ बजे meditation कराते हैं हम। देखो जितनी भी सोल्स हैं, कोई मीडियम लेवल पर है, कोई हाई लेवल पर है, कोई अभी बहुत निम्न स्तर पर है। तो जब आप उस ग्रुप को ज्वाइन करते हैं, आप मॉर्निंग में आठ बजे आते हैं, तो आपको वहाँ बताया जाता है कि आपको बेसिक लेवल से meditation की शुरुआत कैसे करनी है। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि आप यूट्यूब पर बहुत meditation सर्च कर लेते हैं, लेकिन कोई एक ऐसा इंसान नहीं होता जो आपको गाइड करे कि ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे करो। क्योंकि बहुत अशांत व्यक्ति डायरेक्टली meditation नहीं कर पाता है, उसका मन ही नहीं लगता, उसको बेचैनी होने लगती है, घबराहट होने लगती है। लेकिन हम बहुत बहुत बेसिक तरीके से आपको हाई लेवल तक ले जाना जानते हैं, ठीक है। तो हम, हमारा कोई स्वार्थ नहीं है इसमें, बिल्कुल भी नहीं। अगर ऐसी सिचुएशन है आपकी तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आप इस एनर्जी से मुक्त हो जाएंगे। आपका ऑरा जो टूटा फूटा पड़ा हुआ है, और जब ऑरा टूटा हुआ होता है ना, ऑरा में ब्लॉकेजेस होते हैं, ब्रेक होता है, तो कहीं से भी नेगेटिव एनर्जी एंटर कर जाती है। थोड़ी-थोड़ी बातों में भी आप बहुत नेगेटिव हो जाते हैं, ज़िंदगी की छोटी-छोटी चीज़ों में आप होपलेस हो जाते हैं। अब कैसे होगा? जिनकी एनर्जी डाउन हो जाती है ना, वो बड़ी-बड़ी चीज़ों को सहन नहीं कर पाते। जैसे कि छोटी-मोटी समस्याओं को देखकर भी वो घबरा जाते हैं। अगर उनकी ज़िंदगी में कुछ बड़ा हो जाए तो लगता है उन्हें हार्ट अटैक ही आ जाएगा। सहन शक्ति नहीं होती है, आप अंदर ही अंदर डीमोटिवेट होते रहते हैं और इनको यही लगता है इनका। लेकिन पता है क्या चाहते हैं, दिल से क्या चाहते हैं आपको पता है? ये दिल से आपका भला चाहते हैं। ये हो सकता है कि आप पे गुस्सा करते हो, हो सकता है कि आपसे सही से बात ना करते हो आपकी एनर्जी की वजह से, लेकिन ये दिल से चाहते हैं कि आप बदल जाएं, क्योंकि इन्हें पता है इन्होंने आपको अंदर तक देख लिया है। ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जो चाहते हैं आपको इस एनर्जी से निकालना, आपको पॉजिटिव करना, आपकी हीलिंग करना। ये चाहते हैं कि आप meditation करें। आपको पता है ये आपको हीलिंग भी भेजते हैं और आपके लिए ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं।
इनको पता है क्या लगता है? इनको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे कनेक्शंस हैं, आपके परिवार के हैं या फिर रिश्तेदार हैं या फिर आपका कोई फ्रेंड है, आपके लव रिलेशनशिप है या फिर आपका पास्ट है, आपके हस्बैंड वाइफ, जो भी जो भी। बट ये जो व्यक्ति है जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, ये ऐसा सोचते हैं कि आप ना बहुत ज़्यादा मोहग्रस्त व्यक्ति हैं। लाइक like, आपको अच्छे से पता है कि ये इंसान मेरी जान खा रहा है, आपको अच्छे से पता है कि ये इंसान आपको यूज़ कर रहा है, फिर भी फिर भी आप मूव ऑन नहीं कर पाते उन रिश्तों से, आप let go नहीं कर पाते उस रिश्ते से। ये चाहते हैं कि आपको let go करना चाहिए। जो रिश्ते जो रिश्ते आपके लिए सही हैं, ठीक है, जो रिश्ते आपके लिए सही हैं, जो रिश्ते आपके लिए पॉजिटिव हैं, आपको भी उनके साथ पॉजिटिव रहना चाहिए, उनके लिए करिए। लेकिन जो इंसान आपको दर्द पे दर्द दे रहा है, आपको अच्छे से पता है कि ये इंसान मेरे लिए सही नहीं है, फिर आपका अपना ही क्यों ना हो, तो उससे इतनी एक्सपेक्टेशन क्यों रखते? उस रिश्ते से मूव ऑन करिए, उस रिश्ते से let go करिए, सेल्फ लव करिए। छोटी छोटी बातों में आप दुखी हो जाते हैं, रोने लग जाते हैं कि उसने मेरे बारे में ऐसा बोला। इतनी उम्मीदें ही क्यों करना? इनको अच्छा पता है, इनको ऐसा लगता है कि आपको अभी पता नहीं है कि ज़िंदगी है क्या, शायद आपको कोई सही रास्ता दिखाने वाला नहीं है, और तभी आप पर इतना तरस खा रहे हैं, तभी नहीं लग रहा है कि काश ये आपको बदल पाते, आपके एनर्जी को चेंज कर पाते। इनको ऐसा लगता है कि आपने शायद अपनी ज़िंदगी में कुछ खो दिया है, तो आप अभी उस चीज़ से नहीं निकल पाए हैं। खो दिया मतलब आ, कोई दुनिया से चला गया, कोई ज़िंदगी से चला गया, आप अभी उस चीज़ से नहीं निकल पाए हैं। आप उसी पास्ट को लेकर बैठे हुए, आप आप उसी पास्ट से नहीं निकल पा रहे, फ्यूचर में आप कैसे पहुंचेंगे? इस नज़रिए से देखते हैं आपको। बस ये सोचते हैं कि आप थोड़ा सा ना केयरलेस भी हैं, अपनी हेल्थ को लेकर, अपने आप को लेकर, अपनी ज़िंदगी को लेकर, और आपको कोई समझाता है तो आप समझते और नहीं हैं, तो फिर इन्हें इन्हें गुस्सा आ जाता है, इन्हें गुस्सा आ जाता है कि यार वो समझती नहीं, वो समझता नहीं, उसे समझाना बेकार है, हटाओ छोड़ो, नहीं बात करनी। लेकिन पता है आपके लिए ईश्वर से हमेशा प्रार्थनाएं करते हैं ये कि उसे सद्बुद्धि दीजिए, उसे सही मार्ग पर ले आइए, उसकी ज़िंदगी से नेगेटिव आत्माओं को दूर कर दीजिए, चाहे वो उसका कितना करीबी क्यों ना हो। उसकी ज़िंदगी में एक संतुलन, एक बैलेंस क्रिएट कर दीजिए। ये आपके लिए प्रार्थना करते हैं। और एक बात बताएं, हमें नहीं पता, लेकिन आपसे ये आत्मा का कनेक्शन महसूस करते हैं। हमें नहीं पता कि आ, आप किसके लिए देख रहे हैं, क्योंकि हमारा यहाँ पे आ, ये मतलब हमारा टाइटल नहीं था या फिर हमारा इस हमारा ये पर्पस नहीं था कि हम ये देखें कि आप किन के लिए देख रहे हैं किन के लिए नहीं। बस यही है कि आपके अगर ये प्यार है या फिर आप अपने परिवार के अपने किसी दोस्त के लिए देख रहे हैं, आप किसी के लिए भी देख सकते हैं, क्योंकि कोई लव रीडिंग तो है नहीं, आप किसी के लिए भी देख रहे हो तो ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, ये आपसे अंदर से बहुत अटैच हैं। अगर ये कभी भी आप पर गुस्सा दिखाते हो, रूड हो जाते हो, तो कभी इनकी बातों का बुरा मत मानना। ये एक ऐसे इंसान हैं जो हो सकता है कि ऊपर से थोड़ा सा इग्नोर करते हो, थोड़ा उखड़ी उखड़ी सी बातें करते हो, लेकिन दिल से, आत्मा से ये बहुत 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 प्यार करते हैं आपको। ये एक आत्मा का स्ट्रॉन्ग कनेक्शन महसूस करते हैं आपके लिए, और इनको ऐसा खुद भी लगता है कि पता नहीं क्यों मैं उसके लिए इतना सोचती हूँ, उसके लिए इतना सोचता हूँ, जबकि वो कहीं से भी मेरे हिसाब की नहीं है, मेरे हिसाब का नहीं है। बहुत सारी आपकी हरकतें ऐसी हैं जो इनसे मैच नहीं करती, बहुत सारी आपकी बातें, आपका नज़रिया, आपका बिहेवियर कुछ भी इन्हें पसंद नहीं आता, लेकिन फिर भी ये आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं और इसीलिए ईश्वर से आपके लिए प्रार्थनाएं करते हैं। तो कभी भी इन्हें बुरा मत कहना, क्योंकि ये ऐसे व्यक्ति नहीं जो दिखावे में दिखाएं कि तुम ये तुम वो, आपके मुंह पर मीठी मीठी सी बातें करें, ऐसे नहीं है। ये पीठ पीछे भी आपकी तारीफ़ करने वाले हैं और पीठ पीछे भी आपका भला चाहने वाले हैं और पीठ पीछे आपके लिए प्रार्थनाएं करने वाले हैं। मुंह पर तो मिट्ठू मियाँ सब बन जाते हैं, लेकिन जो पीठ पीछे भी हमारे लिए पॉजिटिव सोचे और हमारी भलाई के लिए कुछ करे, तो उससे अच्छा इंसान कोई नहीं होता। ठीक है, तो इनकी नज़रों में आपका व्यक्तित्व ऐसा ही है। हम्म और ये जो भी हैं आपसे बहुत प्यार करते हैं। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये रीडिंग आपसे कितनी रेजोनेट हुई और ये कौन है, किनके लिए आप रीडिंग देख रहे थे, क्या ये सही सोचते हैं? अगर ये सही सोचते हैं, अगर आपकी एनर्जी ऐसी ही है, तो जो हमने ग्रुप ज्वाइन करने की बात की थी आप उसे भूलना नहीं। आपकी ज़िंदगी वहाँ बदल सकती है अगर आप हमारे तरीके से चलते हैं तो। ठीक है, JAI SHRI KRISHNA. अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं। ठीक है, JAI SHRI KRISHNA.
ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? आई होप कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि उनकी नज़रों में आपकी छवि कैसी है। जिनको सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं वो आपको कैसा इंसान समझते हैं, आपके बारे में किस तरह की बातें करते हैं दूसरों से। एक होता है ना कि मुंह पर कुछ बोलना कि आप ऐसे हो, आप वैसे हो, बट पीठ पीछे कैसा नज़रिया है आपको देखने का उनकी नज़रों में, ठीक है। तो ये रीडिंग हम करने वाले हैं आज। तो सबसे पहले हम इधर साइन और एलिमेंट्स की बात करेंगे। इधर देखिए कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि बहुत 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 मतलब बहुत स्ट्रांग है। उसके बाद है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत कम है। डियर, ये जो भी है जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, जिनको सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं, सबसे पहले ये आपको बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव, बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड व्यक्ति समझते हैं। इनकी नज़रों में आपकी छवि है, समझ रहे हैं? इनकी नज़रों में ये है आपकी छवि कि आप अपने कमिटमेंट के बहुत पक्के इंसान हैं, अपने वादे के बहुत पक्के इंसान हैं। आप जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं, वरना आप बेफिजूल के कमिटमेंट कभी देते नहीं हैं। जो आप कर नहीं सकते वो आप कभी कहते नहीं हैं। और पता है क्या सोचते हैं, कैसी छवि है आपकी? कहते हैं कि आपके अंदर ना बहुत ज़्यादा हीलिंग प्रॉपर्टी है, लाइक बहुत ब्लेस्ड सोल हैं आप, एक ऐसी सोल हैं आप जो दूसरों को भी heal करती है। आपसे मिलकर, आपसे बातचीत करके बहुत सुकून मिलता है इन्हें, बहुत सुकून, बहुत पॉजिटिव फीलिंग आती है।
आपको दिल का बहुत अच्छा इंसान समझते हैं ये, बहुत दयालु, बहुत काइंड हार्टेड, बहुत सॉफ्ट हार्टेड ऐसा इंसान समझते हैं। दिल से सोचने वाले, हमेशा सबकी मदद करने वाले, सबकी हेल्प करने वाले, हमेशा सबका अच्छा सोचने वाले, सबको सही रास्ता दिखाने वाले। कभी-कभी इन्हें पता है क्या लगता है, इन्हें ऐसा लगता है कि आप एक अर्थ एंजल हो, जैसे कि आपको नॉलेज बहुत ज़्यादा है, आपको एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, आपकी एडवाइस बहुत सही साबित होती है, आपका सुझाव, आपके बताए गए रास्ते बहुत अच्छे होते हैं। आप बहुत प्यार से, बहुत प्यार से, बहुत प्यार से समझाते हैं, जैसे एक माँ समझाती है। माँ अपने बच्चों को बहुत प्यार से समझाती है ना कि ऐसे करना चाहिए, ये करने से ये होता है, ये करने से ये होता है। और पता है इनको क्या लगता है, जैसे आपके अंदर ना, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग टीचर हों, तो आप बहुत अच्छे टीचर हैं, आप बहुत अच्छे अध्यापक हैं, आप बहुत अच्छे गुरु हैं, आप बहुत अच्छे शिक्षक हैं, बहुत अच्छे समझाने का तरीका कमाल का है कि एक बार अगर आप किसी इंसान को समझा दे तो उसके भेजे में, उसकी अकल में घुस जाएगी वो बात, फिर वो भूल नहीं सकता। आप कभी भी जेलस नहीं करते किसी से, ईर्ष्या नहीं करते, सब पढ़ें सब बढ़ें। आप हमेशा खुद से पहले दूसरों के लिए प्रार्थनाएं करते हैं। लाइक आपका दिल बहुत बड़ा है, सो जो सोच है ना आपकी वो छोटी नहीं है, एक लिमिटेड सोच नहीं है आपकी, ओछी मानसिकता वाले व्यक्ति नहीं हैं आप। जैसे कि आ, कोई बहुत पॉजिटिव सोल होती है तो उसके आसपास जो उसका ऑरा होता है, कुछ लोगों का ऑरा कई मीटर तक होता है, हाँ बहुत बड़ा होता है कुछ लोगों का ऑरा। तो जैसे कि दस कदम की दूरी पर भी, दस पंद्रह मीटर की दूरी पर भी आप होंगे ना तो उन्हें सुकून महसूस होने लगता है। तो ऐसे ही जैसे आपका जो ऑरा है वो इतना बड़ा है कि आपके आसपास भी जो लोग रहते हैं दो चार हाथ की दूरी पर, वो भी सुकून महसूस करते हैं, जैसे सुकून का झरना बहता हो। हाँ, आप बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल व्यक्ति हैं, बहुत समझदार, अपनी ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाने वाले। कुछ लोग होते हैं ना, अगर कहीं बाहर गए हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अगर कहीं घूमने फिरने चले गए, पार्टी में मस्त हो गए, तो अपने घर पे फ़ोन करके बताना ही भूल जाते हैं, या फिर उनके घर पे उनकी ज़रूरत है, उनका काम है, तो वही भूल जाते हैं। उनकी फैमिली उनके लिए इतने मायने नहीं रखती है, उनकी ज़िम्मेदारी उनके लिए इतनी मायने नहीं रखती है, लेकिन आपके लिए बहुत बहुत मायने रखती है। आप अपना हर काम छोड़कर, आप अपना हर काम छोड़कर अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हैं। आपके लिए आपका जो परिवार है, आपकी जो ज़िम्मेदारियां हैं, वो फर्स्ट प्रायोरिटी पर है। हो सकता है कि आप अपने पेरेंट्स से, अपने माता-पिता, अपने भाई-बहन या फिर आप मैरिड हैं, जो भी हैं, आपके लिए वो सब बहुत अहमियत रखते हैं। रिश्तों की बहुत अहमियत है आपकी नज़रों में। आप अपने रिश्तों को बखूबी निभाते हैं। भले ही आपके रिश्ते आपको वो अहमियत दें ना दें, लेकिन आपके लिए आपके रिश्ते आपकी खुद की खुशी से भी बढ़कर हैं। तो आप कभी भी अपनी मस्ती में इतने मगन नहीं हो सकते कि अपनी ज़िम्मेदारियों को भूल जाएं। आप कभी भी शिकायत का मौका नहीं देते हैं। फिर चाहे आपका दोस्त, आपका कोई अपना कितना भी रोक रहा हो, अरे रुक जाओ ना, थोड़ी देर बाद चले जाना, नहीं, लेकिन नहीं नहीं नहीं, मुझे जाना पड़ेगा, अब बस हो गया। मतलब ऐसे एक बहुत ही शालीनता वाले व्यक्ति हैं आप इनकी नज़रों में, सच बताएं इनकी नज़रों में। ये आपसे इतने इम्प्रेस हैं, इतने इम्प्रेस हैं कि हम आपको क्या बताएं। इनको ऐसा लगता है कि कोई बहुत ही बड़ी दिव्य चेतना, कोई बहुत ही बड़ी दैवी शक्ति हमेशा आपके साथ रहती है और आप अपनी ज़िंदगी में कभी भी समस्याओं से भागते नहीं हैं, आप उन्हें स्वीकार करते हैं। चैलेंजेस से आप भागते नहीं हैं, उन्हें एक्सेप्ट करते हैं, फिर उन्हें फेस करते हैं और हर एक समस्या का, हर एक परिस्थिति का डटकर सामना करते हैं, उसका समाधान भी कर लेते हैं। आपको पता है आजकल के समय में हम लोग जब समस्याएं देखते हैं ना जीवन में, तो घबरा जाते हैं कि कैसे ठीक होगा, क्या करें, कैसे करें।
घबराने से कभी समस्याओं का समाधान थोड़ी होता है। मान लीजिए कि कोई रस्सी है और उसमें बहुत तेज़ थे किसी ने गांठ लगा दी है और आप उस रस्सी का इस्तेमाल तभी कर सकते हैं जब आप उस गांठ को खोलें। अब वो गांठ इतनी तेज लगी हुई कि खुल नहीं रही है, तो आप क्या करेंगे? जो नॉर्मल इंसान होगा वो घबरा जाएगा, दूसरी रस्सी लाओ यार, नहीं चाहिए ये रस्सी, काट दो यहाँ से, ये गांठ नहीं खुल रही है, फेंक देगा। तनावपूर्ण व्यक्ति, अशांत व्यक्ति यही करेगा। लेकिन एक समझदार व्यक्ति अगर वो जानता है, अगर वो जानता है कि मुझे कैसे इसे खोलना है, तो पता है वो क्या करेगा? सबसे पहले उस गांठ को बहुत ध्यान से देखेगा कि लगी कैसे है ये। और जितने ध्यान से आप उस समस्या को देखोगे, उस गांठ को देखोगे, आपको पता चल जाएगा इसे कैसे खोलना है। ऐसे ही कोई भी समस्या जब आती है तो जब आप उसे गहराई से देखो कि आई कहाँ से, कैसे आई है, उसकी जड़ पे जाओ, आपको तुरंत समाधान मिल जाएगा। अगर आप उसकी जड़ तक जाते हैं तो, कि बात शुरू कहाँ से हुई, तो आप उसका एंड आराम से कर सकते हैं, उसे सही तरीके से आप बदल सकते हैं। हम सब में से दो तरह के व्यक्ति होते हैं। आप सबके घर सब्जियां आती हैं, आप सब मार्केट से पॉलीथीन में सामान लेकर आते हैं। दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जो बहुत प्यार से, जो शांत, जिनका शांत स्वभाव होता है, ठीक है, जो थोड़ा पॉजिटिव होते हैं, तो बड़े आराम से पॉलीथीन की गांठ खोलते हैं, तब सामान निकालते हैं। लेकिन कुछ होते हैं हबड़ तबड़ वाले लोग, वो सीधे पॉलीथीन ही फाड़ देते हैं। आप, आपकी गिनती किस में से आती है, कौन से वाले हो आप, जो प्यार से गांठ खोलते हैं या फिर तुरंत पॉलीथीन ही फाड़ देते हैं, लिफाफा ही फाड़ देते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने कोई ऑनलाइन ऑर्डर किया, कोई ड्रेस ऑर्डर की, तो कुछ लोग होते हैं उसे प्यार से खोलते हैं, कुछ तो बस फाड़ दिया झट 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 झट। हाँ, तो ऐसे ही। अच्छा, इनका जो नज़रिया है ना आपके लिए, वो बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही पॉजिटिव है। इनको लगता है कि आपके साथ ना भले ही रिश्ता ना बने, लेकिन कम से कम छः महीने रहने के लिए मिले, ज़िंदगी बदल जाएगी, ज़िंदगी धन्य हो जाएगी, ऐसा लगता है। क्योंकि आपके पास नए नए आइडियाज़ होते हैं, आप बहुत क्रिएटिव माइंड के हैं, आप बहुत करेजियस हैं, बहुत साहसी हैं, बहुत हिम्मती हैं, और आपसे जीने की उम्मीद मिलती है। आप इंसान को जीना सिखा देते हैं, जैसे ज़िंदगी जीने की पाठशाला है आपके पास। सच बता रहे हैं।
बहुत गुणी व्यक्ति हैं आप, बहुत ही ज़्यादा। और हाँ, मस्ती मजाक भी खूब करते हैं आप, मस्ती मजाक भी खूब करते हैं, हंसी मजाक भी खूब करते हैं, हंसते हैं, हंसाते हैं। ईश्वर पे बहुत बिलीव करते हैं आप, बहुत बिलीव करते हैं। अपने रिश्तों के प्रति और ईश्वर के प्रति पूरा समर्पण होता है आपका, पूरा समर्पण होता है। ये बात इन्हें बहुत अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है, बहुत अट्रैक्ट करती है आपकी तरफ ये बात कि कितने सुलझे हुए व्यक्ति हैं आप, कितने समझदार हैं और किस तरह से आप समर्पित करते हैं ईश्वर के प्रति खुद को। और जहाँ पर सारी उम्मीदें ख़त्म हो चुकी हों, जहाँ पर इंसान ये कहे कि अब नहीं हो सकता, आप वहाँ पर भी जीवन जीने की शैली, जीवन जीने की कला, वहाँ पर भी आप कुछ नया खोज लेते हैं। दुनिया में ऐसे बहुत लोग हैं, बल्कि 99% लोग ऐसे हैं जो अच्छाई में भी बुराई ढूंढ लेते हैं, लेकिन आप जैसे बहुत कम लोग हैं जो बुराई में भी अच्छाई ढूंढते हैं। आप बहुत अनुभवी तो हैं, लेकिन आप थोड़ा सा इस टाइप के व्यक्ति नहीं है कि अंधविश्वासी टाइप के। आप बिना जाने किसी बात को मानते नहीं हैं। अगर किसी ने किसी के बारे में कुछ बुरा कहा तो आप कहते हैं मैं कैसे मान लूं, अगर मुझे उसे बुरा कहना है तो पहले मुझे जानना पड़ेगा कि वो बुरा है क्यों। आप चीज़ों की बुनियाद में जाना पसंद करते हैं, आप यूं ही किसी को बुरा नहीं बोलते हैं। चुगली बुराई करना आपको पसंद नहीं है, बेकार की बातों में आप बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हैं। बहुत ब्लेस्ड सोल हमने पहले कहा था, आपका थर्ड आई चक्रा बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से एक्टिवेट है, मतलब कि कहीं ना कहीं आपकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रॉन्ग है और आपका हार्ट चक्रा अवेक है। आप निर्दयी व्यक्ति नहीं हैं, आप जीव जंतुओं के प्रति बहुत दया रखते हैं, बहुत दया भाव रखते हैं। आपके अंदर इतनी करुणा है, इतनी दया है, यूँ कहें कि आपकी मनुष्यता, आपकी इंसानियत जिंदा है। ईश्वर ने आपको इंसान बनाकर कोई गलती नहीं कर दी। ईश्वर भी आपसे बहुत खुश होते हैं कि मनुष्य के अंदर जो क्वालिटी होनी चाहिए, जो गुणवत्ता मैंने दी है, हूबहू आप वैसे ही हैं, आप उन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। ईश्वर ने हमें प्रेम दिया, करुणा दिया, दया दी, सारी चीज़ें, लेकिन हम हर एक चीज़ को मारते जा रहे हैं और अपने अंदर एक जानवर को ज़िंदा करते जा रहे हैं, एक हैवानियत को ज़िंदा करते जा रहे हैं। अपनी अच्छाइयों को तो ख़त्म ही कर दिया लोगों ने।
पर आप आप बहुत कमाल के व्यक्ति हैं। हम, ये बात सच है, आपको पता है चारों दिशाओं की जो दैवी शक्तियां हैं उनका आशीर्वाद हमेशा आपके साथ रहता है। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करने की सोचते हैं। आपके सपने बहुत बड़े बड़े हैं, बहुत बड़े बड़े सपने हैं। आप अपनी आत्मा का विस्तार करना चाहते हैं। आप एक लिमिट लिमिटेड लाइफ, एक लिमिट में जीना पसंद नहीं करते। आप अनंत को जानना चाहते हैं। आपके अंदर बहुत ज़्यादा जिज्ञासा है अज्ञात को जानने की, अनंत को जानने की बहुत जिज्ञासा है आपके अंदर। जैसे बहुत जिज्ञासु टाइप के लोग होते हैं ना, हर एक चीज़ को जानना चाहते हैं। जब कोई नई बात होती है तो आप उसे बहुत ध्यान से सुनते हैं, समझते हैं। कोई भी नई नई चीज़ें आपको बहुत अट्रैक्ट करती हैं। आपके अंदर जानने की लालसा होती है, क्यों, कैसे, ये कैसे होता है, वो कैसे होता है। आप ऐसे व्यक्ति हैं इनकी नज़रों में, आपकी ऐसी छवि है इनकी नज़रों में। और हाँ, लाइफ में जो भी लेसन मिलता है आप उसे बखूबी सीखते हैं। अगर ज़िंदगी में कुछ बुरा होता है तो आप उससे भी एक सबक लेते हैं, उससे भी एक सीख लेते हैं और ईश्वर के प्रति बहुत आभारी होते हैं, बहुत ग्रेटिट्यूड की फीलिंग्स रखते हैं कि thank God आपने मुझे लेसन दिया, thank God आपने मुझे सिखाया। ऐसे ऐसे व्यक्ति हैं आप इनकी नज़रों में। हमें ऐसा लगता है कि आप जो भी करते हैं, आप जो भी करते हैं उससे आप बहुत सारे लोगों को प्रेरित कर रहे हैं, आप बहुत सारे लोगों की प्रेरणा हैं। हमें ऐसा लगता है कि आप जो भी फील्ड में हैं, आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, कहीं ना कहीं आपको बहुत अवार्ड मिले होंगे, लाइक आप बहुत सम्मानित व्यक्ति हैं, बहुत ज़्यादा समाज में बहुत प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं। बस पता है इन्हें दो तीन चीज़ें अच्छी नहीं लगती। एक ये कि आप अपना दर्द कभी किसी को ज़ाहिर नहीं होने देते। आप अगर कोई बात है जो आपको अंदर ही अंदर खाए जा रही है, अंदर ही अंदर परेशान कर रही है, तो आप उसे दिखाते नहीं हैं, किसी को बताते नहीं हैं, बस मन ही मन में रो लेते हैं, घुट लेते हैं और चुप हो जाते हैं। आप हमेशा महसूस करते हैं कि बहुत सारे लोग आपको रोकना चाह रहे हैं। आप ज़िंदगी में बहुत तेज़ी से अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं ना, तो लोग साम दाम दंड भेद सब कुछ अपनाकर आपको आपके रास्ते से गिराना चाह रहे हैं, आपको आपके मार्ग से भटकाना चाह रहे हैं, आपको आपकी मंजिल तक नहीं पहुंचने देना चाहते।
आप फिर भी हर एक चीज़ का सामना करते हुए अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन बस इनको यही लगता है कि काश आप इनसे अपना दर्द कभी शेयर कर पाते। अब हम बताएं ये कौन है आप में से बहुत सारे लोगों के लिए, तो आप अपने एक्स पर्सन के लिए देख रहे हैं और कुछ लोग कोई न्यू पर्सन के लिए देख रहे हैं। जो एक्स पर्सन है उन्हें पहले सारी चीज़ें फील नहीं होती थी आपके लिए, बट अब होती है। अब होती है कि आप ऐसे व्यक्ति हैं, आपका नज़, आपके लिए ये नज़रिया है इनका। ये कुछ लोगों के लिए थर्टी परसेंट लोगों के लिए है, बट सेवेंटी परसेंट लोगों के लिए हम बताएं कि जो भी हैं आपने इनकी भी ज़िंदगी बदली है। ये भी कभी विक्टिम मेंटालिटी के हुआ करते थे, लेकिन आपने इनकी भी चेतना का विस्तार कर दिया है, आपने इनको भी ज़िंदगी का सही मतलब समझा दिया है। तो अब इन्हें आपसे प्यार हो गया है, अब ये आपको ही प्रपोज कर, करना चाह रहे हैं। हुँ? और इनको लगता है कि ये आपको कितना प्यार दे दें, आप बहुत ज़्यादा प्यार डिज़र्व करते हैं। तो ये अपनी ज़िंदगी की आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं। हमने बताया ना, ये बहुत जल्द मतलब आपको प्रपोज़ कर सकते हैं। इनको लगता है कि कितने क्यूट हो आप, कितने स्वीट हो आप, कितने प्यारे हो आप, कितने तेजस्वी, कितने यशस्वी हो आप। और आप जैसे इंसान के साथ अगर जीवन जीने का मौका मिल जाए तो फिर ज़िंदगी तो धन्य हो जाती है। इनको ऐसा लगता है। ये आपको बहुत सारा प्यार देना चाहते हैं। हमें बहुत सारे लोगों को लगता है कि शायद ये आपके ऑफिस में हैं और कुछ लोग तो ऑनलाइन मिले हैं, डिस्टेंस रिलेशनशिप है, लेकिन जो भी हैं आपके प्रति बहुत सद्भाव रखते हैं, बहुत अच्छी भावना है इनकी और आपसे कहीं ना कहीं बहुत प्यार हो गया है इन्हें। आपकी इन अच्छाइयों को देखकर, इन सच्चाइयों को देखकर इनको लगता है कि मेरी ज़िंदगी में मुझे ऐसा ही इंसान चाहिए था जो मुझे हमेशा गाइड करता रहे, जो मुझे सही रास्ता दिखाता रहे और जिसके हिसाब से मैं अपनी पूरी ज़िंदगी जीऊँ। जब मैं कुछ गलत करूँ तो मुझे समझाए, जब मुझसे कोई गलती हो जाए तो मुझे प्यार से समझाए और मुझे संभाले। मेरी ज़िंदगी में जो भी होता है सुख दुख, वो कदम से कदम मिलाकर मेरा साथ दे, मेरा सपोर्ट करे। इनको लगता है कि मुझे ऐसा ही व्यक्ति चाहिए था। समझ रहे हैं आप? तो डियर, ये है इनकी, समझ रहे हैं आप, ये है इनकी सोच, ये है इनके विचार, ये है इनका नज़रिया। इनकी नज़रों में आपकी छवि ऐसी है और ये कितना पसंद करते हैं आपको, ये सारी चीज़ें हमने आपको बता दी हैं। तो अब आप हमें बताएंगे कि क्या ये सही सोचते हैं या फिर गलत सोचते हैं, क्या आप ऐसे ही व्यक्ति हैं? ठीक है, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में क्यों सोचना है, क्योंकि लोगों का काम तो कहना ही होता है ना, और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर थ्री, कैसे हैं आप? आई होप कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। उनकी नज़रों में आपकी कैसी छवि है जिनको सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं? वो आपको कैसा इंसान समझते हैं? आपकी कौन सी बात उन्हें पसंद है, कौन सी बात उन्हें नापसंद है? ठीक है, ये सब कुछ हम इस रीडिंग में बताने वाले हैं। शुरुआत करते हम साइन और एलिमेंट से। एरीस, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, हम्म, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी थोड़ी सी कम है। ठीक है, देखिए जी, सबसे पहला जो इनका सबसे पहला नज़रिया है वो ये है कि आपका आपके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। शरीर आपका है लेकिन आपके ऊपर दूसरों का राज चलता है। आपके शरीर पर, आपके मन पर, आपकी आत्मा पर। कैसे कैसे आपके ऊपर दूसरों का राज चलता है? आपके मतलब आपके बारे में सोचते हैं कि आप कान के बहुत कच्चे इंसान हैं। आपको कोई थोड़ा सा इधर-उधर की बात कह दे, आप ब्लास्ट हो जाते हैं। कोई थोड़ा सा पिंच कर दे आपको, कोई झूठी बात आपको बोल दे, आप तुरंत भड़क जाते हैं। जैसे कि आपके अंदर इनको लगता है कि आत्मविश्वास की बहुत कमी है। अगर किसी ने कह दिया कि वो ऐसा वो वैसा, आज तुम अच्छे नहीं लग रहे हो, आज तुम ये, तो वहीं पर आप थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाएंगे। दूसरों की बातें बहुत ज़्यादा असर करती हैं आपके ऊपर। वो ऐसा क्यों बोल रही थी, उसने मुझे ऐसा क्यों कहा, तुम मुझे ऐसा क्यों बोल रहे हो, मैं ऐसी नहीं हूँ। आप हज़ार लाख करोड़ों गुना सफाई देने लग जाते हैं कि आप ऐसे नहीं, आप ऐसे नहीं हैं। जैसे कि आपको बहुत बहुत फ़र्क पड़ता है, हर एक छोटी छोटी चीज़ से आपको बहुत फ़र्क पड़ता है।
मान लीजिए कि आप किसी रिश्ते में हैं, आप किसी रिश्ते में हैं और आपके पार्टनर के बारे में अगर कोई भला बुरा बोलता है, आप तुरंत मान लेते हैं। आप कभी भी इंसान की इंटेंशन नहीं समझ पाते। आप कभी भी इंसान का जो मतलब कि नज़रिया होता है ना, जिसका मोटिव होता है, वो आप कभी समझ नहीं पाते कि वो चाहता क्या है, वो ऐसा कर क्यों रहा है, उसके इस बात के पीछे, ये कहने के पीछे क्या रीज़न है। आप सिर्फ शब्दों पर ध्यान देते हैं और आप आग बबूला हो जाते हैं उस इंसान के ऊपर जो आपके साथ रिश्ते में है। आपको ट्रस्ट इशू बहुत जल्दी हो जाते हैं, आपको भड़काना बहुत आसान है और इस वजह से आप खुद भी स्ट्रेस में रहते हैं और दूसरों को भी स्ट्रेस देते हैं। ऐसा सोचते हैं आपके बारे में। हमें अब इस चीज़ से ऐसा लग रहा है कि पुरानी बात है लगता है। अब ये कोई भी हो, कोई भी हो, ये आपके जो दोस्त हैं ना, वो दोस्त इन्हें पसंद नहीं है शायद, या फिर हम आपको बताएं आप मैरिड हो अनमैरिड हो, आप आपसे ओल्ड कोई लेडी है आ, आपके घर में, आपकी मतलब आप मेल हो फीमेल हो, तो वो इन्हें पसंद नहीं है। इनको हमेशा लगता है कि वो आपके कान भरती हैं और वो आपके कान भरती हैं और आप तुरंत ही उनकी बातों में आ जाते हो और ओवर रिएक्ट करने लगते हो, सब कुछ तहस नहस कर देते हो और ये इन्हें बिल्कुल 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 रास नहीं आता। उस ओल्ड लेडी को हम बता देते हैं, उनकी एज कम से कम होगी फोर्टी समथिंग, फोर्टी प्लस ही होगी। तो इनको ऐसा लगता है कि आप उनकी बातों पर ध्यान क्यों देते हो, आप उनकी बातें क्यों इतना सुनते हो, वो आपको भड़काते हैं, आप क्यों ही चुगली बुराइयों में ध्यान देते हो, क्यों आप अपने दिमाग से नहीं सोचते कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो ये पता है, ये एक चीज़ चाहते हैं कि काश आपको कभी समझ में आए कि हर इंसान मीठी मीठी बात करने वाला, आपके भले की बात करने वाला अच्छा ही नहीं होता। समझ रहे हैं? दूसरा, इनका नज़रिया ये है, इनको ऐसा लगता है कि आप पास्ट का ढेर सारा कचरा प्रेजेंट में लेके घूम रहे हैं। मेरे साथ ये हुआ था, मेरे साथ वो हुआ था, उसने ऐसा कहा था, उसने ऐसा किया था, मैं कभी भूलूंगी नहीं, मैं कभी भूलूंगा नहीं, मैं कभी भूल नहीं सकती।
इनको ऐसा लगता है कि जब तक आप ज़िंदगी में अपने पास्ट की चीज़ों को लेकर घूमते रहेंगे, आप पूरी ज़िंदगी कभी सुखी नहीं रहेंगे। इनको ऐसा लगता है क्योंकि आप अपने पास्ट को अपने प्रेजेंट में घसीट लाए और यही प्रेजेंट आपका फ्यूचर बन जाएगा एक दिन। दिक्कत आएगी ना, अब दिक्कत तो आएगी। तो इनको ये लगता है कि काश आप इस पास्ट से मुक्त हो पाते। अब आपके पास्ट में कुछ भी हुआ हो, फैमिली की तरफ से, पारिवारिक लाइक या फिर पर्सनली किसी से रिश्ते खराब हुए हो, कुछ कुछ भी, या फिर आपका और इनकी कोई अनबन हुई हो, कोई बातचीत हुई हो, कुछ गलती हुई हो, तो इनको लगता है कि आपका मन तब तक शांत नहीं हो सकता जब तक आप ये पास्ट का कचरा फेंकते नहीं हैं, आप इस पास्ट से मुक्त होते नहीं हैं, तब तक आप कभी भी कभी भी कभी भी अपने रिश्तों में ना खुश रहेंगे और ना किसी को रहने देंगे। ठीक है, आपको गुस्सा आ रहा होगा ना, हमें भी आ रहा है, हमें भी आ रहा है गुस्सा, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि चलो हंड्रेड परसेंट ना सही, लेकिन फिफ्टी परसेंट ये चीज़ें सही होंगी, सही होंगी ये। आज हम आपकी तरफ नहीं है, आज हम आपके पार्टनर की तरफ हैं। हम रीज़न बताएंगे, रीज़न बताएंगे। आपको पता है ये आपको बहुत इनोसेंट समझते हैं, बहुत इनोसेंट। जैसे होता है ना कि कोई किसी से बहुत प्यार करता है और वो जानता है कि बहुत इनोसेंट है, लेकिन उसको यही लगता है कि यार ये रास्ता भटक गया है, मतलब कि ये इतना इनोसेंट है कि इसे समझ में नहीं आता कि कौन इसका भला चाहता है, कौन इसका बुरा चाहता है, कौन इससे मतलब से जुड़ा है, कौन इससे निस्वार्थ प्रेम करता है। ये इतना इनोसेंट है, ये आपको एक बच्चे की तरह देखते हैं, आपकी उम्र कुछ भी हो। इन्हें पता है कि आप बहुत मासूम हैं, इन्हें पता है आपकी, आप दिल के बहुत सच्चे, दिल के बहुत अच्छे इंसान हैं, इन्हें पता है। लेकिन पता है इन्हें क्या लगता है? इन्हें ऐसा लगता है कि कोई नेगेटिव एनर्जी है शायद जो आपको कंट्रोल कर रही है। ये कभी-कभी सोचते हैं कि आपके ऊपर किसी नेगेटिव एनर्जी का साया है, क्योंकि आप हमेशा बहुत इनसिक्योरिटी फील करते हैं, बहुत डरे डरे से रहते हैं। आपको रात में सपने भी बहुत डरावने आते होंगे, आप हमेशा फील करते होंगे कि शायद कोई मेरे पास था, कोई यहाँ पे खड़ा था अभी। आपको सडनली बहुत गंदी सी स्मेल आने लगती होगी, बहुत गंदी सी बदबू।
इनको ऐसा लगता है कि कोई है जो आपको कंट्रोल कर रहा है, जो आपको ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ने दे रहा, ना आपके रिश्ते में ना आपके करियर में। कोई है जो इस हद तक आपको कंट्रोल कर रहा है, वरना आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपके अंदर इतना टैलेंट है, इतनी क्रिएटिविटी है, बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी हैं जो गॉड गिफ्टेड हैं। आपका दिमाग बहुत तेज़ चलता है, बहुत कलाएं हैं आपके अंदर, बहुत ज़्यादा नेचुरल हैं आप, कोई बनावटीपन नहीं है आपके अंदर, बहुत सादगी है आपके अंदर, मिलजुल कर रहना पसंद करते हैं, हर किसी से प्यार से, जैसे कि बहुत पहले से आपको जानते हैं, आपको समझते हैं कि आप ऐसे थे नहीं पर हो गए हैं। क्यों हो गए हैं इन्हें समझ में नहीं आता, इन्हें समझ में नहीं आता। पता है क्या सोचते हैं, हमें ऐसा भी लगता है कि शायद आ, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके मम्मी पापा नहीं हैं, या फिर आप किसी से बहुत डीपली कनेक्ट थे, दादा दादी, मम्मी पापा या कोई भी, जहाँ तक मम्मी पापा लगते हैं हमें बहुत सारे लोगों के, तो आप शायद उन्हें बहुत मिस करते हैं। ये सोचते हैं आपके बारे में, ये अपने दोस्तों से बोलते हैं कि यार वो बहुत अकेली है, बहुत अकेला है और वो अपने माता पिता को बहुत मिस करती है, बहुत मिस करता है वो, और लोग उसका बहुत फ़ायदा उठाते हैं। ऐसा सोचते हैं आपके बारे में। इनको पता है क्या लगता है? इनको लगता है कि आपके अंदर जो टैलेंट है, जो क्रिएटिविटी है, जो हुनर ईश्वर ने दिया है ना, आप उसका सही इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। काश आप अपने हुनर को पहचान पाते, काश आप उसका सही इस्तेमाल कर पाते, तो आप आज जिस स्थिति में है ना, इससे करोड़ों गुना ऊपर की स्थिति में होते आप, हाई लेवल पर होते आप, आपकी बहुत अच्छी पावर होती, बहुत अच्छी पोजीशन पर होते, एक रिस्पेक्टेड व्यक्ति होते, एक प्रतिष्ठित व्यक्ति होते, बहुत स्टेबल लाइफ होती आपकी। लोग आपसे बात करने के लिए तरसते अगर आप अपने हुनर का, आप अपने टैलेंट का सही इस्तेमाल करें तो। इनको ऐसा लगता है कि इन्हें, इन्होंने पक्का ये सोच लिया है कि कोई नेगेटिव एनर्जी है, और वैसे भी आप दूसरों की बातों में आ जाते हैं, आप कभी भी अपनी आत्मा की आवाज़ नहीं सुनते, कभी भी इनकी बात नहीं सुनते, इनकी बात नहीं मानते, कभी भी अपनी आत्मा को फॉलो नहीं करते। और जो लोग आपका बुरा चाहते हैं वो मीठी मीठी बातें करके आपको आपके रास्ते से भटका देते हैं, आप मान जाते हैं।
तो इनको यही लगता है कि आपके पास कोई एक मंजिल नहीं है। जैसे होता है ना कि कोई इंसान श्योर होता है कि भाई मुझे डॉक्टर ही बनना है। आपको कभी लगता है डॉक्टर बनना है, कभी लगता है नहीं इंजीनियर बनना है, कभी लॉयर बनना है, कभी नहीं बिजनेस करना है, कभी ये कभी वो, कभी ऐसा कभी वैसा, कभी ये ठीक नहीं, कभी श्योरिटी नहीं है आपके अंदर, आप क्लियर नहीं है, आपका माइंड क्लियर नहीं है, आपका एम क्लियर नहीं है और इसी वजह से आप कहीं पहुंचते नहीं हैं। वरना आपका जो पैशन है अगर आप उसे फॉलो करें तो आप कहीं पहुंच सकते हैं, कहीं नहीं बहुत बहुत ऊपर पहुंच सकते हैं। ऊपर की बात नहीं कर रहे, स्टेटस की बात कर रहे हैं, लेवल की बात कर रहे हैं, ग्रोथ की बात कर रहे हैं। एक चीज़ और, इनको लगता है कि आप थोड़े से इमेच्योर हैं, आप थोड़े से बचकाने हैं, बस सुनते समझते हैं नहीं, बस लड़ना शुरू, बस फायर हो जाते हैं आप। आपका मन स्टेबल नहीं है, आपका मन बहुत अशांत है, बस बात बात पे लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, बात को सोचते समझते नहीं हैं, आपके अंदर गंभीरता नहीं है। इनको ऐसा लगता है आपके अंदर गंभीरता नहीं है, आप अपने अंदर गंभीरता नहीं लाते हैं। और एक चीज़ इनको लगता है कि आपको घूमने फिरने का बहुत शौक़ है, इनकी नज़रों में आप मतलब बहुत घुमक्कड़ व्यक्ति हैं। चलो अब अच्छी अच्छी चीज़ें बता देते हैं। इनको एक चीज़ लगती है कि जो भी है, आप जिससे भी दोस्ती करते हैं सच्चे दिल से निभाते हैं, आप अपने दोस्तों के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं, आप बहुत इमोशनल हैं। ये बात तो हमें भी लग, लग रही है, सच है कि आपका रूट चक्र बहुत ज़्यादा ब्लॉक कर दिया गया है और आपका जो सैक्रल चक्र है वो भी इम्बैलेंस है और तभी आपका आत्मविश्वास मरता जा रहा है बेकार की बातों की वजह से, और हमेशा डरे डरे से रहते हैं, इनसिक्योर रहते हैं, ट्रस्ट नहीं कर पाते, जैसे कि बातचीत करने में भी कॉन्फिडेंस नहीं रहता आपके अंदर, आपकी बातों में वो आकर्षण नहीं रहता, आप बहुत लो वाइब्रेशन में जा रहे हैं। किसके चक्कर में, किसकी वजह से? संगत का बहुत असर पड़ता है, संगत से ही रंगत आती है, संगत का बहुत प्रभाव पड़ता है, वाइब्रेशंस का बहुत प्रभाव पड़ता है जीवन में। एक बात ध्यान रखना, अब हम आपको पूर्ण संन्यासी तो नहीं बना सकते, लेकिन अगर ये चीज़ें सही हैं तो आपको सबसे पहले बहुत ध्यान से एक दिन meditation करना है और अपनी आत्मा से पूछना है, अपने थर्ड आई चक्रा पर ध्यान केंद्रित केंद्रित करना और पूछना कि जितने भी मेरे दोस्त हैं इनमें से कौन है वो जो आस्तीन का सांप है, इनमें से कौन है वो जो मेरे लिए सही नहीं है, प्लीज़ मुझे गाइडेंस दें। ग्यारह बार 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 पूछना वो कौन है जो मेरा बुरा चाहता है, वो कौन ऐसा दोस्त है जो मेरे लिए सही नहीं है, जिसकी एनर्जी, जिसकी वाइब्रेशन बहुत लो है। उसका नाम अपने आप आपके सामने आ जाएगा, आपके अंतरात्मा बोल देगी कि ये है, उसका साथ छोड़ देना। हम आपको बताएं, अगर आप लो लेवल के एनर्जी वाले लोगों के साथ रहेंगे तो आप लो लेवल पर जाएंगे, अगर आप हाई लेवल के एनर्जी वालों के साथ रहेंगे तो आप हाई लेवल पर जाएंगे। वाइब्रेशन कैसी है इंसान की, एनर्जी कैसी है, कैसी फीलिंग आ रही है। होता है ना कि कुछ लोगों के पास बैठकर बड़ी पॉजिटिव सी फीलिंग आती है, सुकून मिलता है, और कुछ लोगों की एनर्जी इतनी लो होती है, उनसे कोई दुश्मनी नहीं होती, लेकिन पता नहीं कि उनसे बात करने का मन नहीं करता, नहीं करता ना मन, क्योंकि वो लो एनर्जी में होते हैं। तो ऐसे ही हमें खुद भी अपनी एनर्जीज़ को हाई बनाना होता है, लो बनाना होता है। आप चाहे तो जैसा कर सकते हैं। तो सबसे पहले डेली रात में अपने आप को पॉजिटिव अफर्मेशन देना शुरू करिए। जो पॉजिटिव अफर्मेशंस वाले वीडियो होते हैं उन्हें देखना शुरू करिए। रात को सुनकर सोइए, सुबह सुनकर उठिए, ऐसे दिन की शुरुआत करिए और डेली ग्रेटिट्यूड meditation ज़रूर करिए। आपके अंदर बहुत दया है, आप माफ़ कर देते हैं, आप बहुत समय तक गुस्सा नहीं रह पाते किसी से। जो दिल के सच्चे, जो इनोसेंट लोग होते हैं ना, वो ऐसे होते हैं, उन्हें गुस्सा जल्दी आ जाता है, लेकिन अगर उनका कोई कुछ कितना भी बिगाड़ दे, वो एक लंबी दुश्मनी नहीं रख पाते किसी से, माफ़ कर देते हैं, ठीक है कोई बात नहीं। ये जो भी है, ये चाहते हैं कि आप अपने आप को पहचानें, अपनी पावर्स को जानें। आप बहुत भाग्यशाली हैं, आप हमेशा खुश रहें, ये ऐसा चाहते हैं। एक चीज़ और, इनको ऐसा लगता है कि आप भाग्य के भरोसे बहुत ज़्यादा बैठते हैं। कर्म ही भाग्य बनता है, भाग्य कोई ऊपर लिखता नहीं है, आपका कर्म ही आपका भाग्य बनता है। तो आप क्यों भाग्य के भरोसे बैठे रहते हैं? आप देखते हैं ना कि कुछ लोगों को बहुत मेहनत करने के बाद भी नहीं मिलता, कुछ लोगों को बिना मेहनत किए मिल जाता है। ये जो जिनको बिना मेहनत किए मिल जाता है ना, ये इनकी पहले की मेहनत होती है, वो जिनके अकाउंट में ऐड होती है, पहले किसी जन्म की इनकी वो मेहनत होगी जो इनको इतनी जल्दी सफलता मिल गई।
लोग कहते हैं ना यार हम तो बहुत मेहनत करते हैं पर कुछ नहीं कर पाते, और लोग कुछ नहीं करते आगे बढ़ जाते हैं। उन्होंने मेहनत की है जो अभी दिख नहीं रही आपको, वो उनकी पहले की है। तो कर्म तो करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कर्म ही प्रधान है, कर्म से ही सब कुछ हो रहा है, समझ रहे हैं? और हाँ, ये जो भी हैं बहुत सारे लोगों के लिए, ये अपनी लाइफ में काफ़ी स्टेबल हैं और आपसे दूर रहते हैं, इनके बड़े-बड़े सपने हैं। हो सकता है कि आ, ये भी अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा अकेले हों, लेकिन ये आपके दर्द को बखूबी समझते हैं, ठीक है, बखूबी समझते हैं और कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में जो समस्याएं हैं उन्हें दिल से दूर करना चाहते हैं, दिल से ये आपकी मदद करना चाहते हैं, दिल से मदद करना चाहते हैं आपकी। हाँ, कभी-कभी ये खुद भी, कभी-कभी ये खुद भी बहुत इमेच्योरिटी वाली बातें करते हैं, कभी-कभी खुद भी इमेच्योरिटी वाली बातें करते हैं। इनको बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इशू हो जाते हैं। हमें लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग अपने एक्स के लिए देख रहे हैं कि उसकी नज़रों में मेरी छवि कैसी है, और कुछ लोग किसी न्यू पर्सन के लिए देख रहे हैं जिनके साथ आपका एज डिफरेंस इशू है। तो डियर, इनका ये नज़रिया है आपके लिए। अब आप हमें बताएंगे क्या वो सही सोचते हैं, गलत सोचते हैं, उनका नज़रिया क्या सही है या फिर गलत है, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में नहीं सोचना है, क्योंकि लोगों का काम तो कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।